हेलो दोस्तों मेरा नाम है नाजिम खान और आप देख रहे हैं चैनल टैग गुरू प्लस इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूं कि टैली में अपना लोगो जो है कंपनी का उसको कैसे अफ्लोड किया जाता है तो उसके लिए पहले मैं आपको एक एंटरी दिखा देता ह हों ताकि हमें लोगो का इफेक्ट पता चल जाए यह हमारी सेल्स की एंट्री है हम करते हैं और पी और एंटर और सोबर देहां जूम यहां पर हमारा कंपनी का कोई लोगो नहीं आ रहा है अब हमें अपनी कंपनी का यहां पर लोगो डालना है तो हम करते हैं इसको बैक और यहां पर हम दबाएंगे F11 बटन F11 दबाने के बाद हम यहां जाएंगे Enable Company Logo Option पर इसको कर देंगे हम Yes और यहां पर हमें डालना है वो एड्रस जहां पर हमारा लोगो पड़ा हुआ है हमारा लोगो इस फॉर्मेट में होना चाहिए या तो BNP फॉर्मेट में या JPG फॉर्मेट में तो हमारा जो लोगो है वो पड़ा हुआ है D Drive में और यह हमारा लोगो है इसका इटरस है D Drive में और यह Logo.jpg यह JPG हमारी इमेज है तो हम जब वहां लोगो का नाम डालेंगे Logo.jpg ड़लेगा लोगो.jpg अब हम यहां पर एंटर कर देंगे एक्सेप्ट कर देंगे ओके यस यह हमारा लोगो सेव हो चुका है अब हम बिल में चेक करते हैं कि हमारा लोगो आ गया है या नहीं अल्ट पी एंटर यह देगे हमारा लोगो आ चुका है और जेट करते हैं जोन करने के लिए और यह आ चुका है हमारा कंपनी का लोगो इस तरह से दोस्तों आप कोई साभी लोगो अपनी कंपनी का लगा सकते हैं उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आए हूगी अगर आपक का बटन जरूर दबाएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें